दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब दोस्तों? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है एग्जाम नज़दीक है, एडमिट कार्ड आपका कभी भी अब जारी हो सकता है, तो अपनी तैयारी में बिल्कुल भी ढील मत दीजिए। जितना हो सके टॉपिक्स बाय टॉपिक्स रिवीजन कीजिए, टेस्ट सीरीज को लगाइए दोस्तों। तो आइए देर ना करते हुए एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे C P C T N M P exam में। और चलिए देखते हैं अपना आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, क्वेश्चन हमारा दाब का मात्रक है। तो दाब का मात्रक क्या है दोस्तों? हमारा पास्कल है दोस्तों। क्या है? पास्कल हमारा दाब का मात्रक है। आइए अब इसी के साथ अगले क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों। अगला जो क्वेश्चन हो जाएगा, खाना पकाने का बर्तन होना चाहिए। तो खाना जो पकाने का बर्तन होना चाहिए वह उच्च विशिष्ट ऊष्मा का निम्न चालकता का होना चाहिए दोस्तों। क्या होना चाहिए? उच्च विशिष्ट ऊष्मा का निम्न चालकता का होना चाहिए। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला जो क्वेश्चन हो जाएगा वह हमारा हो जाएगा, झरने से जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका तापमान बढ़ जाता है दोस्तों। क्या हो जाता है? उसका तापमान बढ़ जाता है। जब झरने से ऊंचाई से जल गिरता है तो क्या हो जाता है? तापमान बढ़ जाता है जल का। अगला जो क्वेश्चन हो जाएगा अभी हो जाएगा हमारा, केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक होता है। तो केल्विन तापमापी में जो बर्फ का गलनांक होता है वह जीरो सेंटीग्रेड होता है दोस्तों। क्या होता है? जीरो सेंटीग्रेड केल्विन होता है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? तो याद रखिए बॉटनी शब्द की जो उत्पत्ति है वह ग्रीक भाषा के शब्द से हुई है। किस भाषा के शब्द से हुई है दोस्तों? ग्रीक भाषा के शब्द से हुई है। अब छो और थोड़ा आगे चलते हैं और देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन क्या है। क्यूरी, क्यूरी किसकी इकाई का नाम है दोस्तों? तो क्यूरी रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई का नाम है दोस्तों। किसका नाम है? रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई का नाम है। और जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी एक नोटिफिकेशन जारी हो चुका था पहले, जो ग्रुप फोर का था, ग्रुप डी का यानी मध्य प्रदेश का, उसमें तीन हज़ार सैंतालीस वैकेंसी लगभग थी। उसमें आप देखा होगा अभी वैकेंसी उसमें और बढ़ चुकी थी। तो उनकी भी क्लासें हमारे चैनल यानी C P C T N M P exam में स्टार्ट होने वाली हैं, जल्दी स्टार्ट होंगी और बिल्कुल नए पैटर्न के साथ और बिल्कुल नए लेवल के साथ होंगी। और जो कि हम हर क्वेश्चन को आपको डीप में समझाएंगे क्योंकि हमारे पास थोड़ा भी समय है और समय रहते यानी अपने एग्जाम से पहले ही हम सारा सिलेबस का भी कंप्लीट कर लेंगे और अपने टेस्ट सीरीज भी लगाएंगे। ये सारी एक रणनीति हमने बनाई है। तो जल्द ही भी क्लास भी स्टार्ट होंगी हमारे इसी चैनल यानी C P C T N M P exam पे। तो बने रहिए क्लास के लास्ट तक। आइए चलते देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा, किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? तो बैगनी रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है दोस्तों। कौन से रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? तो बैगनी रंग की तरंग दैर्घ्य सबसे कम होती है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोल दिया जाता है तो कमरे का ताप क्या हो जाता है? बढ़ जाता है दोस्तों। क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, ठीक है ना। आइए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो सभी को पता है इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, सात रंग होते हैं। और एक आपको इसका शॉर्ट फॉर्म भी याद, याद हो तो मैं आपको बता दूं, बैजानी हैप्पी नाला होता है दोस्तों। क्या होता है? बैजानी हैप्पी नाला।
आइए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि सेकेंड पेंडुलम का आवर्तकाल क्या होता है। तो सेकेंड पेंडुलम का जो आवर्तकाल होता है वो दो सेकेंड होता है दोस्तों। क्या होता है? दो सेकेंड होता है। आइए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। क्वेश्चन हमारा भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान जो हमारा स्थित है वो हमारा बेंगलुरु में स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? बेंगलुरु में स्थित है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, पराध्वनिक विमानों की चाल होती है। तो पराध्वनिक जो विमान होते हैं उनकी चाल होती है ध्वनि की चाल से अधिक होती है दोस्तों। क्या होती है? ध्वनि की चाल से अधिक होती है। <clears throat> अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों। हमारा अगला जो क्वेश्चन हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? तो भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई छत्तीस हजार किलोमीटर होती है दोस्तों। कितनी होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर होती है। आइए अब देखते हैं अगला जो क्वेश्चन है हमारा, चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ दिलाई जाती है? तो हिप्पोक्रेट्स की शपथ दिलाई जाती है। किसकी शपथ दिलाई जाती है? हिप्पोक्रेट्स की शपथ दिलाई जाती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कार में रेडिएटर, कार में रेडिएटर का क्या कार्य होता है? तो कार में जो रेडिएटर का कार्य होता है वह इंजन को ठंडा करना होता है। हालांकि आपने देखा होगा पहले पानी भी डालते थे उनमें, लेकिन अब सिस्टम बदल गया है बहुत ज़्यादा, ठीक है ना। तो कार में जो रेडिएटर होते हैं तो उनका क्या काम होता है? तो इंजन को ठंडा रखना होता है। आइए अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। मनुष्य के शरीर का ताप होता है सामान्य जो होता है वह सैंतीस सेंटीग्रेड होता है दोस्तों। अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे दोस्तों। क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति को निकट की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं दोस्तों। क्या होता है, जो दूरदृष्टि जिनको दोष होता है उनको निकट की वस्तुएं दिखाई नहीं देती हैं। आइए अब बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे दोस्तों। क्वेश्चन हमारा, किताब के ऊपर रखे किसी लेंस को, किसी लेंस को ऊपर उठाने पर यदि मुद्रित अक्षरों का आकार बढ़ता हुआ दिखाई देता है तो वह कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस है दोस्तों। कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस है, ठीक है ना। आइए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन है, यदि किसी लेंस से अक्षरों का आकार छोटा दिखाई देता है तब वह कौन सा लेंस हो जाएगा? तब वह अवतल लेंस हो जाएगा। कौन सा लेंस हो जाएगा दोस्तों? अवतल लेंस हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं, किसके कारण तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं? तो अपवर्तन के कारण क्या होता है, तारे हमको टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। आइए अब देख लेते हैं हम अपना अगला क्वेश्चन दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है? तो न्यूट्रॉन हमारा एक आवेश रहित कण है दोस्तों। कौन है? न्यूट्रॉन हमारा एक आवेश रहित कण है। आइए अब हम आपको छोटी सी इंफॉर्मेशन देना चाहेंगे दोस्तों। हमारे CPCT and MP exam के द्वारा आपके रिवीजन के पर्पज से तीन हज़ार क्वेश्चनों की एक पीडीएफ तैयार की गई है, जिसमें टोटल पाँच सब्जेक्ट आपके इंक्लूड रहेंगे। और हमने जो इस पीडीएफ का जो पांच सब्जेक्ट में कौन कौन से हैं, वे पांच सब्जेक्ट हमको बता देते हैं। सबसे पहला सब्जेक्ट हमारा हिंदी हो जाएगा, दूसरा हमारा मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान, तीसरा हमारा सामान्य विज्ञान, चौथा हमारा कंप्यूटर, और एक इस और अपने नया सब्जेक्ट को इसमें इंक्लूड किया जो कि आपका इसी साल नया सब्जेक्ट जुड़ा है आपके सिलेबस में, सामान्य प्रबंधन, यानी पाँचवें नंबर का सब्जेक्ट वो हो जाएगा। हर आपको क्वेश्चन के पाँच सौ प्लस क्वेश्चन मिलेंगे, टोटल तीन हज़ार प्लस क्वेश्चन। अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ पर एक नंबर दे देता हूँ। नंबर है दोस्तों हमारा सात सौ छियासी नौ सौ चालीस इकहत्तर नवासी। ये नंबर मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया। और जो पीडीएफ की प्राइस है दोस्तों वह हमारी नाइन्टी थर्टी नाइन दोस्तों, कितनी है, उनतालीस रुपये में आप परचेज कर सकते हैं। और नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। आइए अब चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। जो हमारा क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन क्या कहलाता है। तो पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन कहलाता है हमारा शारीरिकी। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो किस रंग का जो अपवर्तनांक होता है वह सबसे अधिक होता है? तो बैगनी रंग का होता है। किसका होता है? बैगनी रंग का होता है। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ जल से भरे तालाब की गहराई तीन मीटर प्रति तीन मीटर प्रतीत होती है। यदि हवा के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक चार बटे तीन हो तो तालाब की वास्तविक गहराई कितनी होगी? एक छोटा सा एक सवाल टाइप का क्वेश्चन था, तो चार ही मीटर होगी दोस्तों, ठीक है ना। अब आप बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन हमारा लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? तो जो लेंस की क्षमता का जो मात्रक है वह हमारा डायोप्टर है दोस्तों। क्या है दोस्तों? डायोप्टर है। और दोस्तों अगर आपको आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहेंगे, लेटेस्ट मध्य प्रदेश का करंट अफेयर सबसे पहले हमने आपको अपडेट भी दे दिया है। जैसे कि आपको सभी पता है कि अभी मध्य प्रदेश में जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने एक घोषणा की है कि तिरपनवा जिला हमारा मऊगंज बनने जा रहा है, जो कि रीवा से अलग होकर बनाएगा। सबसे पहले हमने आपको अपडेट दे दी थी हमारे इंस्टाग्राम पेज पर। और हाँ, अगर आप अभी तक हमारे इंस्टाग्राम पेज से नहीं जुड़े हैं तो जल्द से जल्द जुड़ जाएंगे। वहां पर हम आपको मध्य प्रदेश के छोटे से छोटे करंट अफेयर की अपडेट सबसे पहले देते हैं। जैसा कि हमने आपको अभी इसी की अपडेट दी थी, और भी अपडेट्स वहां पर आपको हम देते रहते हैं। मध्य प्रदेश में जितनी भी जॉब निकल रही हैं सबके सबसे पहले नोटिफिकेशन वहां पर अपलोड करते हैं। इसके साथ साथ जितनी भी इन्फॉर्मेशन आ रही है हम आपको इंस्टाग्राम पर अपडेट कर देते हैं। तो लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया इंस्टाग्राम की, आप वहीं से जाकर उसको फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। तो देर किस बात की, जाइए जल्दी से फॉलो कीजिए। आइए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। रडार की कार्य प्रणाली निम्न सिद्धांत पर आधारित है। तो रडार की जो कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर है? तो रेडियो तरंगों का परावर्तन दोस्तों। क्या है? रेडियो तरंगों का परावर्तन। तो ये कुछ वन लाइन फैक्ट दोस्तों याद रखना, हमारी जितनी भी क्लासेज आ रही हैं इनको आप वन लाइन फैक्ट के तौर पे अधिकतर आती हैं। इससे क्या होगा, आपको क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा याद हो जाते हैं और क्वेश्चन समझ में भी आ जाते हैं दोस्तों। तो आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कुछ ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, आइए इनको भी देख लेते हैं। किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है, चार है, तो आप आंसर भी आपको दिख रहा होगा, सोडियम है, है और मरकरी है, कॉपर है, आयरन है। तो आसानी से चाकू से किसको काटा जा सकता है? तो सोडियम अकेले को काटा जा सकता है। किसको काटा जा सकता है? सोडियम को हम काट सकते हैं, ठीक है ना। बाकी मरकरी, कॉपर और आयरन को नहीं काट सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन हमारा द्वितीयक का सर्वोत्तम चालक कौन सा है? यानी विद्युत का सर्वोच्च तम चालक अच्छा कौन सा दोस्तों? तो ए सिल्वर हो जाएगा, बी लेड हो जाएगा, सी कॉपर और डी हो जाएगा हमारा एल्यूमिनियम। तो सबसे अच्छा जो विद्युत का सर्वोत्तम चालक है वो सिल्वर माना जाता है। कौन सा माना जाता है दोस्तों? सिल्वर माना जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा, सोडा वाटर में नींबू का रस डालते ही बुलबुले निकलने लगते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। क्योंकि क्यों निकलने लगते हैं? क्योंकि क्षार होता है इसमें। क्या हो जाता है दोस्तों? इसमें क्षार माने उपस्थित रहता है, इसलिए जैसे ही नींबू डालते हैं सोडा वाटर में तो बुलबुले छूटने लगते हैं क्षार के कारण। आइए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तब कटे हुए सेब का रंग कुछ देर बाद भूरा हो जाता है क्योंकि वह वायु से क्रिया करके क्या बना लेता है? तो और आयरन ऑक्साइड बना लेता है दोस्तों। क्या बना लेता है? आयरन ऑक्साइड बना लेता है। जैसे सेब को अगर आप काट के रख देंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, कुछ देर बाद वह भूरा टाइप का दिखाने लगेगा। किसके कारण होता है? तो आयरन ऑक्साइड से वह क्रिया कर लेता है वायु में, ठीक है ना। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तक। लेकिन दोस्तों आपसे विनम्र निवेदन है दोस्तों, निवेदन है प्लीज चैनल पर नए हैं तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आपके लिए इतनी मेहनत करें दोस्तों, इतनी क्लासेस चला रहे हैं, ग्रुप फोर की भी क्लासेस हम जल्द स्टार्ट करेंगे, सारे सिलेबस करेंगे और जल्द से जल्द हम आपको जितने भी सिलेबस हैं उनके अकॉर्डिंग आपको PDF भी प्रोवाइड कराने वाले हैं दोस्तों। जल्द से जल्द सारा काम होगा, हम आपको पूरा टाइम टेबल बता देंगे, शेड्यूल बता देंगे, तो जल्द से जल्द क्लास के लास्ट तक बनी रहिए। चलिए अभी क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन हमारा, चूने में पानी मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? तो चूने में जैसे ही हम पानी मिलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। कौन सी गैस निकलती है दोस्तों? कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। तो आइए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन है, हरी मेहंदी में निम्न में कौन सा पदार्थ पाया जाता है जो जिन जिसके कारण वह लाल हो जाती है? तो कौन सा जो उसमें पाया जाता है पदार्थ जिसके कारण मेहंदी क्या हो जाती है, लाल हो जाती है? तो क्या पाया जाता है? लासोन पाया जाता है। क्या पाया जाता है दोस्तों? लासोन पाया जाता है दोस्तों। तो आज के लिए क्लास में हम इतना ही रहने देते हैं, कल और हम रेगुलर क्लासेस रखेंगे। और उम्मीद है ये क्लास आपको पसंद आई होगी दोस्तों। अगर पसंद आई है तो जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं कल इसी समय, जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।